Om Sri Venkateshwaraya namah। TTD की तरफ से कल ही सीनियर सिटीजन्स फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल भक्तों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। कौन कौन सी सुविधाएँ TTD उपलब्ध कराती है, किन चीज़ों की पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए जब आप फिजिकली चैलेंज्ड सीनियर सिटीजन्स और मेडिकल इश्यूज के लोगों के साथ तिरुमला पहुंचते हैं। तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कल ही TTD की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट में सीनियर सिटीजन फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल इश्यूज के भक्तों के लिए दिसंबर महीने के टिकट्स के लिए कोटा रिलीज डेट को अपडेट किया गया है। 24 नवंबर यानी कि कल सुबह 10 बजे सीनियर सिटीजन्स फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल इश्यूज के भक्तों के लिए कोटा रिलीज किया जाएगा। ये कोटा दिसंबर के महीने के टिकट्स के लिए है। सीनियर सिटीजन फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल इश्यूज के भक्तों के लिए ये टिकट्स बिल्कुल फ्री है और इसे आप कल सुबह 10 बजे बुक कर सकते हैं। इन टिकट्स को आप TTD official website Tirupati Balaji dot A P dot G O V dot in में बुक कर सकते हैं। जैसे ही आप होम पेज पर जाते हैं आपको सीनियर सिटीजन्स दर्शन टिकट का ऑप्शन दिखेगा। वहां पर आपको क्लिक हियर के ऑप्शन पर जाना है। आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं, जैसे सीनियर सिटीजन का एक कैटेगरी है, फिजिकली चैलेंज्ड लोगों के लिए दूसरा कैटेगरी और मेडिकल इश्यूज के लोगों के लिए अलग कैटेगरी। तो आप जो भी कैटेगरी में आते हैं उसे सेलेक्ट करना है और उसके संबंधित डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करना है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि सीनियर सिटीजन 65 इयर्स और एबव वाले लोगों को ही टिकट मिलता है। 65 इयर्स अगर रनिंग है तो भी कोई इश्यू नहीं है, लेकिन 64 इयर्स वाले लोगों को टिकट नहीं मिलता क्योंकि आपको वहां पर आईडी कार्ड सबमिट करना पड़ता है। साथ ही फिजिकली चैलेंज्ड लोगों के लिए डिसेबिलिटी परसेंटेज को सेलेक्ट करना पड़ता है और स्टेट या सेंट्रल के द्वारा दिए गए सर्टिफिकेट को भी अपलोड करना पड़ता है। मेडिकल इश्यूज के लोगों के लिए मेडिकल सर्टिफिकेट या सीनियर डॉक्टर्स या सर्जन्स के द्वारा दिए गए सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ता है। अपलोड के दौरान जो दिए गए सर्टिफिकेट्स हैं और जो आप प्रोड्यूस कर रहे हैं फिजिकली तिरुमला में, अगर कोई भी चेंजेस या डिफरेंसेस तिरुमला के अधिकारियों को दिखता है तो टिकट को कैंसिल भी कर दिया जा सकता है, तो इसका ध्यान अवश्य रखें। साथ ही आपको कम से कम दो घंटे पहले ही क्यू कॉम्प्लेक्स में आ जाना पड़ता है। Queue complex usually Supatham complex, वहां से आपको सीनियर सिटीजन फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल इश्यूज के भक्तों के लिए स्पेशल एंट्री लाइन है। लगेज काउंटर्स में आपको लगेज पहले ही रख देना है, शूज या चप्पल अलाउड नहीं है और कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस आप लॉकर में रख सकते हैं। सीनियर सिटीजन्स के कॉम्प्लेक्स में बहुत सारी फैसिलिटीज मिलती है, खाने पीने की व्यवस्था, आराम से बैठने की व्यवस्था, एक दो घंटे मैक्सिमम दर्शन हो जाते हैं। सीनियर सिटीजन जिन्हें चलने में दिक्कत है वे बैटरी कार के ऑप्शन को भी अवेल कर सकते हैं, उसकी सुविधा ले सकते हैं मंदिर तक पहुंचने के लिए। मंदिर में क्यू कॉम्प्लेक्स में बहुत सारे सहायक भी होते हैं जो बड़े बुजुर्गों की सहायता करते हैं दर्शन के लिए। दर्शन टिकट के बुकिंग के दौरान ही आप एक अटेंडर की भी दर्शन टिकट बुकिंग करा सकते हैं। याद रहे, अगर हस्बैंड है तो वाइफ और वाइफ है तो हस्बैंड को अलाउ किया जाता है। अगर दोनों में से कोई एक नहीं है तो अटेंडर जो 50 साल से अबव है उन्हें अलाउ किया जाता है। साथ ही अगर सीनियर सिटीजन के साथ 12 साल से छोटे कोई बच्चे हैं तो उन्हें दर्शन टिकट की कोई भी आवश्यकता नहीं है, वे साथ में इन बड़े बुजुर्गों के साथ जा सकते हैं। याद रहे, जब भी आप सीनियर सिटीजन के टिकट्स को बुक कर रहे हैं तो अटेंडर का भी टिकट बुक होना चाहिए और दोनों टिकट्स के प्रिंट आउट आपके ईमेल आईडी में आ जाते हैं। उस प्रिंट आउट को और ओरिजिनल आधार कार्ड और जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है सभी को आप तिरुमला जरूर लेके आएं, क्योंकि सभी को प्रोड्यूस करना पड़ता है क्यू कॉम्प्लेक्स में। आपको सारे डिटेल्स टिकट में ही मिल जाएंगे। अगर क्यू कॉम्प्लेक्स में कोई चेंजेस है तो वो भी वहां पर मेंशन किया जाएगा, इसीलिए दिक्कत वाली बात कोई भी नहीं है। शुक्रवार को छोड़कर बाकी सारे दिनों के टाइम स्लॉट सुबह 10 बजे और 3 बजे दोपहर के होते हैं सीनियर सिटीजन्स और फिजिकली चैलेंज्ड लोगों के लिए। शुक्रवार को सिर्फ 3 बजे का स्लॉट यानी 3 बजे दोपहर का स्लॉट दिया जाता है, क्योंकि सुबह अभिषेकम का समय होता है। जो भी आपका टाइम स्लॉट है उसे टिकट में मेंशन कर दिया जाएगा, इसीलिए उस टाइम के हिसाब से 2 घंटे पहले ही आप क्यू कॉम्प्लेक्स में अपने बारी का इंतजार जरूर करें। अगर फिर भी आपको कोई भी परेशानी या डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, हम उसे सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। आशा करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।